A1Haryana की चुनावी यात्रा जारी है। इसी कड़ी में आज मेरे साथ मौजूद है कैबिनेट मंत्री देवेंद्र सिंह बबली। सबसे पहले आपको बहुत बहुत स्वागत है A1Haryana में।
धन्यवाद।
बात करें, नगर निकाय चुनाव सर पर है, ऐसे में Bjp ने और jjp ने अलग से चुनाव लड़ने की घोषणा कर दी है, इसे आप कैसे देखते हैं? jjp कितनी मजबूत है?
देखिए, jjp पूरी तरह से मजबूत है और दोनों पार्टियों के ये संगठन का फैसला है। आज हम सरकार गठबंधन में चला रहे हैं, लेकिन जो संगठन के फैसले होते हैं वो पार्टी अपने लेवल पे अलग से लेती है। इसमें पहले भी हमने चुनाव अलग ही लड़े थे, आज भी हम चुनाव के लिए पूरी तरह से हमारी पार्टी तैयार है। और जो निकाय चुनाव के जो चालीस सीटें हैं उनमें हम कुछ उम्मीदवारों की घोषणा कर चुके हैं। आने वाले दो दिन में सभी उम्मीदवारों की घोषणा करके और मजबूती से धरातल पर चुनाव में जाएंगे और चुनाव कैंडिडेटों को उतार के मजबूत चुनाव लड़ेंगे।
तो चुनावों को लेकर आपकी क्या कुछ रणनीति रहेगी?
चुनाव की रणनीति तैयार है, सभी जो हमारे संगठन के साथी हैं उनसे आज हमारी मीटिंग थी तो फीडबैक लिया है। अच्छे उम्मीदवार को लोगों के बीच में ले जाएंगे। और एक टीम, अगर मैं पर्टिकुलर tohana की बात करूं, जो tohana वासियों ने जो जिम्मेवारी मुझे एज ए जनप्रतिनिधि और सरकार में एज ए मंत्री आज जो मैं भूमिका में हूँ, एक अच्छी टीम tohana में खड़ी हो, ताकि जो tohana का पिछले लोग जो सत्ता में बैठे सिर्फ सत्ता का सुख भोगने वाले, आज मेरे हल्का वासियों को उम्मीद है कि वो समस्याएं जो पिछले लंबे समय से मुंह बाए खड़ी हुई हैं, हम उनको मिलकर एक टीम वर्क के रूप में दूर करेंगे।
Bjp के साथ तो आपका गठबंधन है राज्य में, तो देखा जाए तो निकाय चुनाव में कैसे टक्कर देखते हैं आप Bjp के साथ?
जनता ने फैसला लेना है, जो जनमत है वो सही लोग जब मैदान में आएंगे। आज मेरा केस देख लीजिए आप, एक जनसेवक को tohana हल्का वासियों ने जनप्रतिनिधि चुना, कुछ उनको नज़र आया होगा। उसके बाद सरकार में जनता की भावनाओं की की एक वैल्यू, एक रिकॉर्ड रिस्पेक्ट हमारी पार्टी में भी हुआ और सरकार में भी हुआ। यही तरीके से मैंने मेरे tohana हल्का वासियों से अपील की थी, क्योंकि हमारे tohana में भी नगर परिषद का चुनाव है, कि अच्छे लोगों को हम लेकर आएँ, राजनीति में सेवा भावना से जो लोग आएँ और जो लोग राजनीति को व्यवसाय बनाए के अपना दुकान भरने या अपनी जेबें भरने का काम करते हैं, उनसे आने वाले समय में haryana प्रदेश में चाहे छोटे चुनाव चाहे बड़े चुनाव, ऐसे लोगों को से छुटकारा पाना चाहती है। राजनीति एक सेवा का माध्यम होता था, उस सेवा को जन सेवा के रूप में लेकर मूलभूत सुविधाएं हम शहर के लोगों को दें या हमारे प्रदेश के लोगों को दें या गांव के लोगों को दें, इस भावना के साथ लोगों के बीच में हमारी पार्टी जाएगी और पूरा जन समर्थन हमें मिलेगा।
haryana में नई उभरती हुई पार्टी आम आदमी पार्टी, उसको आप कैसे देखते हैं?
देखिए, लोकतंत्र है, सबको अधिकार है और वादे बड़े बड़े किए हैं, फ्री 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 बहुत कुछ दिया है। अब वो ग्राउंड भी दे पाएंगे नहीं दे पाएंगे, भाषणों में बोलना और धरातल पर उस चीज़ को लेके आना, उनमें बड़ा फ़र्क होता है। तो आने वाला समय बताएगा।
तो देवेंद्र बबली कब हमको नगर निकाय चुनाव में प्रचार प्रसार करते हुए नजर आएंगे?
बहुत जल्दी। आज हमारे पूरे जो हमारा पार्टी का संगठन है, हमारा सोशल संगठन है, हमने मीटिंग ली है हमारे साथियों के साथ और कल तक हम किसी निर्णय पर पहुंच जाएंगे और उसके बाद tohana हल्के के लोगों के बीच में जाएंगे और जो tohana की समस्याएं थी उनको जो हमने एक ब्लूप्रिंट शहर के लिए पूरी कंस्टिट्यूंसी के लिए तैयार किया था उसको कैसे दूर करना, और जो पिछला समय कोविड की वजह से या जो किसान आंदोलन रहा उस वजह से जो डेवलपमेंट, आज मैं अगर tohana शहर की बात करूं, मैं खुद बोलता हूं, आपने देखा होगा पहले भी उस लेवल पे हम नहीं कर पाए, अब उसको गति देकर मूलभूत सुविधाओं को घर घर तक पहुंचाने का हम काम करेंगे।
तो ये थे हमारे साथ कैबिनेट मंत्री देवेंद्र सिंह बबली, जिन्होंने अपनी मजबूती से अपनी बात रखी। कैमरामैन धर्मपाल सक्सेना के साथ मैं Shivani Hans, A1Haryana.
Latest videos के लिए अभी सब्सक्राइब करें A1Haryana को और प्रेस करें बेल आइकन ताकि सभी अपडेट्स आपको मिले सबसे पहले।